नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं सभी लोग? आशा करती हूँ अच्छे ही होंगे। चलिए आज फिर आपके लिए Bollywood इंडस्ट्री की कुछ और दिलचस्प स्टोरीज लेकर आई हूँ। I hope आपको पसंद आए। OTT पर चला इस फिल्म का जादू 22 देशों में कर रही है टॉप ट्रेंड। अठारह के एक कोर्ट केस पर बेस्ड है ये मूवी। Bollywood सुपरस्टार आमिर खान के बेटे juned Khan ने फिल्म महाराज से एक्टिंग में डेब्यू किया है। उनकी डेब्यू फिल्म सीधे OTT प्लेटफॉर्म नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई है। चौदह जून को रिलीज हुई इस फिल्म ने दुनिया भर में दुनिया भर में हंगामा मचा रखा है। OTT पर यह फिल्म दर्शकों को बेहद पसंद आ रही है। सिद्धार्थ पी मल्होत्रा के निर्देशन में बनी फिल्म महाराज OTT पर धूम मचा रही है। यह फिल्म भारत में नंबर नंबर पर ट्रेंड कर रही है, जबकि अन्य 22 देशों में टॉप 10 में अपनी जगह बनाने में सफल रही है। फिल्म में जुनैद ने करसनदास मुलजी और दिग्गज अभिनेता जयदीप अहलावत ने जदुनाथ महाराज की भूमिका निभाई है। इस इस फिल्म ने अपनी स्टोरी लाइन और सोशल मैसेज के साथ दर्शकों का ध्यान अपनी ओर खींचा है। शालिनी पांडे ने एक मासूम और भोली वाली किशोरी की भूमिका निभाई है। वह सरवरी बाग एक साहसी विराज के किरदार में है। OTT पर दर्शकों को यह फिल्म काफ़ी पसंद आ रही है। इसका अंदाज़ा इसी बात से लगाया जा सकता लगाया जा सकता है कि यह फिल्म सिर्फ भारत में नहीं बल्कि 22 अन्य देशों में भी टॉप ट्रेंड पर चल रही है। इस बात की जानकारी खुद फिल्म के निर्देशक सिद्धार्थ पी मल्होत्रा ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर एक पोस्ट के जरिए दी है। उन्होंने अपने इंस्टा पोस्ट में लिखा है कि मेरी फिल्म महाराज भारत में नंबर एक पोजीशन पर ट्रेंड कर रही है, जबकि अन्य 22 देशों में दस लिस्ट में इसके लिए पूरी टैलेंटेड टीम का आभार और महाराज को मौका देने के लिए दर्शकों का भी धन्यवाद। महाराज ने OTT पर दर्शकों की संख्या के मामले में एशिया और जीसीसी देशों के साथ काफ़ी प्रगति भी की है, जिसमें सबसे बड़ा हिस्सा भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान और मालदीव में नंबर वन पर है। वहीं दूसरी तरफ Bahrain, Kuwait, Malaysia, Oman, Qatar, संयुक्त अरब अमीरात, सऊदी अरब, सिंगापुर, श्रीलंका और थाईलैंड में टॉप टेन में प्रवेश किया है। अफ्रीकी महाद्वीप में यह फिल्म मॉरिशस और केन्या, मोरक्को, नाइजीरिया और रीयूनियन में भी नंबर एक स्थान पर है। दक्षिण अफ्रीका में फिल्म ग्वाडेलोप, त्रिनिदाद और टोबैगो में ट्रेंड कर रही है, जबकि यूरोप में फिल्म लग्जमबर्ग में ट्रेंड कर रही है। रिलीज के बाद से ही महाराज को क्रिटिक्स द्वारा काफ़ी सराहा जा रहा है। स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म के लेटेस्ट डेटा से पता चला है कि फिल्म ने 24 जून से 30 जून तक 2024 तक ग्लोबल लेवल पर 5.3 मिलियन व्यूज हासिल किए हैं। बता दें, यह फिल्म बॉम्बे में द महाराज लाइबल केस के नाम से प्रसिद्ध अठारह के कोर्ट केस पर बेस्ड है। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.